नमस्कार साथियों आज हम बात करेंगे कि मानसिक स्वास्त को कैसे बहतर बनाया जा सकता है तो इसमें पहला पॉइंट आता है कि दूसरों से जुड़े रहें और अपने आपको अलग ना समझें एक हीन भावना को मन में कभी भी ना आने दें इसमें दूसरे नमबर का पॉइंट है कि पॉजिटिव सोचें सारे रइक रूप से सक्रिय रहें एकसरसाइज, योगा वगेरा करते रहें जादा से जादा बापिंग करें, पैडल जलें पैडल चलना बापिंग करना भी एक तरही की एकसरसाइज है इसमें तीसे नमबर का पॉइंट आता है कि दूसरों की मदद करते रहें परियापत नींद लें और समय पर सोएं और समय से जगें अगर आप अपनी जिन्दिगे को बहतर बनाना चाहते हैं तो सबसे जरूरी चीज है नींद यदि आप समय पर खाना खाते हैं और परियापत नींद लेते हैं तो आप पी बॉड़ी इंदम परफेक्ट रहती है इसमें चौथा पॉइंट आता है कि हैल्दी डाइट ले खासकर मूट को बहतर बनाने वाली चीजों को खाएं इसमें अगला पॉइंट आता है पांचवा पॉइंट सराव धूरपान से भुशेए खूब धूप ले सबात लें धूप में निकलना धूप मे बैठ़ना भी बहूत ही अच्छा महना जाता है मारी पॉड़ी के लिए माइड के लिए फिर इसमें अगला पॉइंट आता है कि तनाव ज्यादा ना ले ठोकि जो जिन्दगी में होना है तो वो तो होकर ही रहेगा इसलिए बिना फाल्दों में अपने आपको सोच कर ज्यादा ओवर थिंकिंग करके तनाव ना ले फिर इसमें आता है अगला पॉइंट बहुत ज्यादा सोचना बंद कर रहे हैं कभी-कभी हमारी लाइफ में कुछ ज्यादा ज़रूरी बात भी नहीं होती है कोई ऐसी समस्या भी नहीं होती है लेकिन हम उसको ज्यादा सोच करके उसको बड़ा बना लेते हैं अपने आपसे लेकिन आप इस तरीके से सोचना बंद करें ज्यादा से ज्यादा और जो उसका सॉल्यूशन है उस पर काम उस पर ध्यान लगा है उसको solution ढूने ना कि over thinking करके अपनी problem को बढ़ाएं तो ये कुछ points थे जिनसे कि हम अपनी mental health को बहतर बना सकते हैं तो I hope यदि आप भी किसी mental problem से गुज़र रहे हैं आपको tension हो रहे हैं तो आप इन points की help ले सकते हैं Thanks for watching